नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड उत्पाद सिपाही भर्ती दौड़ आज से शुरू। झारखंड उत्पाद सिपाही भर्ती दौड़ मंगलवार से फिर से शुरू होगी। स्थगित की गई दौड़ की नई तिथियां भी जारी कर दी गई है। एडीजी मुख्यालय आर के मलिक के मुताबिक जिन अभ्यर्थियों की परीक्षा तीन सितंबर को होनी थी, अब वे प्रतिदिन तीन तीन हजार की संख्या से 10 से 11 सितंबर की शारीरिक परीक्षा में शामिल होंगे। वहीं जिन अभ्यर्थियों की दक्षता परीक्षा चार सितंबर को होनी थी, उन्हें भी तीन तीन हजार की संख्या से बांटकर 12 से 13 सितंबर की परीक्षा में शामिल किया जाएगा। इधर परीक्षा अब सात नहीं बल्कि छह सेंटरों पर ही आयोजित की जाएगी। इनमें Ranchi smart city, Jharkhand Jaguar Ranchi, police केंद्र गिरिडीह, जेएपीटीसी पदमा हजारीबाग, सीटीसी मूसाबनी जमशेदपुर, जैप नौ साहेबगंज शामिल हैं। उल्लेखनीय है कि 22 अगस्त से 2 सितंबर तक चली शारीरिक दक्षता परीक्षा में तेरह अभ्यर्थियों की मौत हो गई थी। भाजपा बताए क्यों नहीं दिया सरना कोड Hemant Soren. मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सोमवार को विपक्षी दल भाजपा पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि चुनाव नजदीक आता देख भाजपा लोगों को भ्रमित कर रही है। ये लोग घुसपैठ, लव जिहाद, लैंड जिहाद की बात करते हैं, कहते हैं कि आदिवासियों की जनसंख्या घट रही है। उन्होंने भाजपा से सवाल किया है कि बताए आदिवासियों को सरना धर्म कोड क्यों नहीं दिया। हमारी जब पहचान ही नहीं है तो हमारा गायब होना स्वाभाविक है। विधानसभा से उनकी सरकार ने आदिवासियों के लिए आदिवासी सरना धर्म कोड का प्रस्ताव पारित कराकर केंद्र को भेजा, लेकिन वे कुंडली मारकर उस पर बैठे हुए हैं। मुख्यमंत्री सोमवार को गिरिडीह के ताराटांड में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। इसके पूर्व मुख्यमंत्री ने गिरिडीह और धनबाद को चार सौ पैंसठ पॉइंट एक चार करोड़ की सौगात दी है। 310 योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। दोनों जिलों में तेरह पॉइंट जीरो छः लाख लाभुकों के बीच करीब छः सौ उनचालीस पॉइंट एक छः करोड़ की परिसंपत्तियां भी बांटी है। टीकाकरण के बहाने अब मौत पर राजनीति कर रही सरकार हिमंता। भाजपा के चुनाव सह प्रभारी व असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा दो दिवसीय दौरे पर रांची पहुंचे। रांची प्रदेश कार्यालय में नेताओं से मुलाकात के बाद वह ओरमांझी के जीराबर गांव और नामकुम गए, जहां उन्होंने उत्पाद सिपाही भर्ती के मृत अभ्यर्थियों अजय महतो व विकास लिंडा के परिजनों से मिले। इस दौरान उन्होंने कहा है कि हेमंत सरकार ने नियमों को ताक पर रखते हुए बिना मेडिकल टेस्ट कराए अभ्यर्थियों को दौड़ाया। दुखद घटना का कोरोना टीकाकरण के नाम राजनीतिकरण हेमंत सरकार कर रही है, जबकि राज्य सरकार को अविलंब परिजनों को नौकरी देनी चाहिए। मीडिया से बात करते हुए हिमंता बिस्वा शर्मा ने कहा है कि राज्य में भाजपा सरकार बनते ही परिजनों को नौकरी दी जाएगी। सवाल उठाया है कि क्या राज्य सरकार के पास सहायता के लिए फंड का अभाव है जो मंत्रियों को ऊपर से फेंक रही है। मंत्री कब और कैसे किस मद से देंगे कुछ स्पष्ट नहीं। मौके पर प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी भी उपस्थित थे।
रांची में कुख्यात टीएसपीसी उग्रवादी ने किया सरेंडर। उग्रवादी संगठन टीएसपीसी के एरिया कमांडर मुनेश्वर गांझू उर्फ विक्रम ने सोमवार को रांची पुलिस के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया है। विक्रम हजारीबाग के केरेडारी का रहने वाला है। सात साल पहले वह टीएसपीसी से जुड़ा था। उसके खिलाफ भयादोहन, लेवी वसूली समेत 26 से अधिक आपराधिक मामले दर्ज हैं। एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने बताया है कि उग्रवादी विक्रम सरकार के आत्मसमर्पण नीति से प्रभावित था और वह मुख्य धारा में लौटना चाहता था, इसलिए उसने सीआरपीएफ और रांची पुलिस से संपर्क करके सरेंडर करने की इच्छा जताई। इसके बाद सोमवार को एसएसपी कार्यालय में आत्मसमर्पण कर दिया। उसे सरकार की सरेंडर नीति के अनुसार सभी सुविधाएँ दी जाएंगी। एसएसपी के अनुसार विक्रम ने स्वीकार किया है कि उसने राहुल गांधी के दस्ते के साथ मिलकर चकमे में फायरिंग की घटना को भी अंजाम दिया था। जेपीएससी अध्यक्ष नियुक्ति में देरी पर कोर्ट ने मांगा जवाब। Jharkhand लोक सेवा आयोग जेपीएससी के अध्यक्ष पद रिक्त रहने पर सोमवार को हाई कोर्ट ने नाराजगी जताई है। अदालत ने मामले की सुनवाई करते हुए जेपीएससी अध्यक्ष की नियुक्ति में देरी पर सरकार से जवाब मांगा है। यह भी कहा है कि आयोग के अध्यक्ष या प्रभारी अध्यक्ष की नियुक्ति कब तक कर ली जाएगी, मंगलवार तक जानकारी दे। इस संबंध में प्रार्थी श्वेता त्रिपाठी ने हाई कोर्ट में याचिका दायर की है। इसमें सिविल जज जूनियर डिवीजन की मुख्य परीक्षा जल्द कराने का आग्रह है। मामले की सुनवाई के दौरान हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से जानना चाहा है कि मुख्य परीक्षा अब तक क्यों नहीं हुई है। इस पर जेपीएससी की ओर से कोर्ट को बताया है कि अध्यक्ष का पद रिक्त है, इसलिए सिविल जज जूनियर डिवीजन की मेंस परीक्षा की प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ पाई है। Jharkhand में एक माह में चार सौ उन्नीस डेंगू के मरीज। राज्य में मच्छरों का आतंक लगातार बढ़ता ही जा रहा है। आलम यह है कि राज्य के इक्कीस जिलों तक डेंगू, 20 तक चिकनगुनिया और 14 जिलों तक जापानी बुखार पहुंच चुका है। राज्य में अगस्त तक जेई के 28, चिकनगुनिया के एक सौ अड़सठ और डेंगू के चार सौ उन्नीस मरीज मिले हैं, जबकि मई तक 20 जिलों में डेंगू के निन्यानवे, सत्रह जिलों में चिकनगुनिया के और बासठ और 12 जिलों में जापानी बुखार के 22 मरीज मिले थे। खासकर डेंगू के मामलों में बेतहाशा वृद्धि हुई है। मई में जहां राज्य भर में डेंगू के महज चार मरीज मिले थे, जुलाई में यह संख्या बढ़कर नवासी हुई। वहीं अगस्त में दो सौ अठारह मरीजों की पुष्टि हुई है, यानी मई की तुलना में अगस्त में लगभग पचपन गुना वृद्धि हुई है। बता दें, मच्छर रोधी उपायों की यह स्थिति तब है जब राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक ने जुलाई में ही इस बाबत सभी सिविल सर्जनों को विस्तृत दिशा निर्देश दिया था। सिविल सर्जनों को स्पष्ट हिदायत दी गई थी कि वह जिला बीबीडी से समन्वय बनाकर क्षेत्र में लार्वा डेस्टिंग सर्वे कराएंगे।
Jharkhand में आज जोर पकड़ सकती है बारिश। राजधानी और आसपास के क्षेत्रों में आज से बादल घने होंगे और विभिन्न हिस्सों में बारिश होगी। इस दौरान कहीं कहीं भारी वर्षा होने का भी येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान गरज के साथ वज्रपात होने की चेतावनी भी जारी की गई है। मौसम विभाग के अनुसार मंगलवार से राज्य के मौसम में बदलाव होगा और 10 और 11 को पूरे राज्य में बारिश होने का अनुमान होगी। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में एक चक्रवाती तूफान अति दाब सतह से टकराकर छत्तीसगढ़ की ओर बढ़ चुका है। वैज्ञानिकों के मुताबिक आधी रात के बाद Jharkhand पर इसका असर पड़ेगा। रांची समेत सिमडेगा, गुमला, खूंटी और पश्चिमी सिंहभूम में अच्छी बारिश हो सकती है। इसका प्रभाव राजधानी समेत राज्य के विभिन्न हिस्सों पर ग्यारह सितंबर तक पड़ने की संभावना है। इस दौरान रुक रुक कर बारिश होगी। इंस्पायर अवार्ड के लिए आइडिया देने में Jharkhand लक्ष्य से पीछे। भारत सरकार की ओर से स्कूली बच्चों में वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा देने के लिए इंस्पायर्ड अवार्ड मानक का आयोजन किया जाता है। इसके तहत इस सत्र 2024-25 के लिए Jharkhand के स्कूलों से आइडिया मांगे गए थे। दो माह से अधिक समय बीत जाने के बाद भी राज्य अपने तय लक्ष्य से पीछे चल रहा है। बता दें, एक जुलाई को जिला स्तरीय प्रतियोगिता के लिए स्कूलों से आइडिया मांगे गए थे, जिसमें 8 सितंबर की शाम तक इक्कीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस आइडिया ही स्कूलों से मिले हैं, जबकि विभाग ने पचास हज़ार से अधिक आइडिया प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है। अधिक आइडिया आने से राष्ट्रीय स्तर पर Jharkhand की भागीदारी बेहतर होगी। आइडिया देने की अंतिम तिथि 15 सितंबर निर्धारित है। Jharkhand में तिरपन प्रतिशत आदिवासी परिवारों की आजीविका जंगलों पर आश्रित। Jharkhand में तिरपन प्रतिशत आदिवासी परिवारों की आजीविका जंगलों पर आश्रित है। इसमें अट्ठाईस प्रतिशत गैर आदिवासी परिवारों को भी आजीविका उनके आसपास मौजूद जंगलों से चलती है। यह report profession assistant for development action ने जारी की है। यह रिपोर्ट जनजातीय कार्य मंत्रालय को भी सौंपी गई है। यह अध्ययन Jharkhand और उड़ीसा के पाँच हज़ार परिवारों पर सर्वे कर लिया गया है। Jharkhand में तीन हज़ार होमगार्ड की होगी भर्ती। Jharkhand में जल्द ही होमगार्ड की बहाली होगी, इसकी प्रक्रिया शुरू होने वाली है। यह बहाली अलग अलग जिलों में होगी। कुल रिक्तियों की संख्या तीन हज़ार होगी। होमगार्ड मुख्यालय से हर जिले से सूची मांगी गई है, जहां कम होमगार्ड तैनात हैं। Jharkhand गृह रक्षा विभाग होमगार्ड जल्द ही खाली पड़े पदों के लिए नोटिफिकेशन आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर सकता है। बहाली के लिए पहले शारीरिक दक्षता जांच होगी, उसके बाद लिखित परीक्षा होगी। वर्तमान में हर जिले में होमगार्ड के जवानों की कमी है। इससे पहले 2017 में होमगार्ड में बहाली प्रक्रिया शुरू की गई थी। बता दें, जमशेदपुर शहरी इलाके में चौवालीस, पटमदा में अठारह, बोड़ामा में बत्तीस, सदर में अड़तीस, बहरागोड़ा में इकतालीस, चाकुलिया में तीस, धालभूमगढ़ में चौंतीस सीट खाली हैं।
मंकी पॉक्स संदिग्धों की जांच करे राज्य। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव अपूर्व चंद्रा ने सोमवार को राज्यों के मुख्य सचिवों को पत्र लिखकर मंकी पॉक्स के संदिग्ध मामलों पर नजर रखने और उनके नमूनों की जांच करने को कहा है। उन्होंने कहा है कि सभी संदिग्ध मामलों की स्क्रीनिंग की जाए तथा संदिग्ध एवं पुष्ट दोनों तरह के मरीजों को अस्पतालों में आइसोलेशन में रखा जाए। देश में मंकी पॉक्स का अभी तक कोई मामला नहीं आया, जबकि एक संदिग्ध मरीज के नमूनों की जांच हो रही है। चंद्रा ने पत्र में कहा है कि राज्य लोगों के बीच अनावश्यक रूप से डर फैलाने को भी रोके। उन्होंने सतर्कता बरतने की जरूरत पर जोर देते हुए कहा, भारत में मौजूदा प्रकोप में एमपॉक्स का एक भी नया मामला सामने नहीं आया है और संदिग्ध मामलों में एक भी नमूना पॉजिटिव नहीं मिला है। हेमंत सरकार की ग्यारह योजनाओं से जुड़ेंगे साढ़े नौ लाख परिवार। हेमंत सरकार ने हाल के दिनों में कई फैसले लेकर राज्य के बड़े वर्ग को आकर्षित करने का प्रयास किया है। पिछले मंत्रिपरिषद की बैठक में तिरसठ प्रस्ताव में विभिन्न विभागों के ग्यारह प्रस्ताव ऐसे हैं जिनमें से राज्य के साढ़े नौ लाख से अधिक परिवार जुड़ेंगे। एक परिवार का एक सदस्य भी इन योजनाओं से जुड़ता है तो नौ पॉइंट नौ पाँच लाख परिवार इससे जुड़ जाएंगे। सरकार की इस ग्यारह घोषणाओं से विभिन्न वर्गों के अठारह से पैंसठ साल के शहरी और ग्रामीण लोगों को जोड़ा जाएगा। हेमंत सरकार किसानों के बीच चार हजार ट्रैक्टर बांटेगी। कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग वित्तीय वर्ष चौबीस पच्चीस और पच्चीस छब्बीस में मुख्यमंत्री ट्रैक्टर वितरण योजना के तहत करीब चार हजार ट्रैक्टर बांटेगा। इसका राज्यादेश विभाग ने निकाल दिया है। लाभुकों को अस्सी फीसदी अनुदान दिया जाएगा। विभाग चौबीस सौ पचास बड़ा ट्रैक्टर तथा पंद्रह सौ पचास छोटा ट्रैक्टर बांटेगा। इसके साथ ही एक हजार कृषि उपकरण भी बांटे जाएंगे। इसका लाभ निजी किसानों के साथ कृषक समूहों को मिलेगा। कई वर्षों बाद राज्य सरकार किसानों के बीच अनुदान पर ट्रैक्टर का वितरण कर रही है। इस पर राज्य सरकार 150 करोड़ रुपए खर्च करेगी। पंचायत सचिवों ने निकाला मशाल जुलूस। Jharkhand राज्य पंचायत सचिव संघ जामताड़ा की ओर से सोमवार की शाम टावर चौक से सुभाष चौक तक मशाल जुलूस निकाला गया। संघ के जिला अध्यक्ष अशोक चौधरी ने कहा है कि दो सूत्री मांगों को लेकर पंचायत सचिव हड़ताल पर हैं, समाहरणालय के समक्ष धरना पर बैठे हैं, जिससे कार्य भी प्रभावित हो रहा है। उन्होंने कहा है कि हम सभी की मांग है कि मूल ग्रेड पे चौबीस सौ रुपये करना है। साथ ही प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी के पच्चीस प्रतिशत पदों पर प्रोन्नति, आरक्षित पच्चीस प्रतिशत पद सीमित प्रतियोगिता परीक्षा का अवसर देते हुए रिक्त स्थान को भरा जाए। कहा, यह मांग वर्ष 2010 से लगातार कर रहे हैं, लेकिन राज्य सरकार मांगों पर कोई विचार नहीं कर रही है। धन्यवाद।